दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा आपके पास कोई भी अगर आपकी पर्सनल बाइक होती है या आप मालनों उसको सेकेंड हैं पर्चेस करते हैं तो ऐसे में होता क्या है जो हमारे अलोई विल्स होते हैं उनकी यहां पर जो बैरिंग की सीट होती है वो अक्सर यहां से सीट लूज हो चुकी है तो यहां पर होता क्या है जब इतनी सीट लूज हो जाती है यह एक तुप बैरिंग को बार बार खराब करने लगती है दूसरा यहां पर जो है इसके ब्रेक भी अन्बैलस होकर यहां पर जल्दी से घिस जाती है कई तरह कि इसमें दिक्कत आती है दूसरी यहाँ पर जो हमारी बाइक होती है वो बबलिंग करके चलती है। तो यहाँ पर कुछ इसके रिजन होते हैं। अब इसका कारण क्या होता है? इसका कारण ये होता है कि जैसे कि हम मालो बाइक के अंदर, जो यहाँ पर ये हमारे alloy wheels है, या फिर जैसे कि स्पोक वाले सिंपल हमारे चक्के होते हैं वहाँ पर उसके अंदर अगर हम लोकल या डुप्लिकेट बैरिंग डादेंगे तो वो जल्दी से इसकी सीट को खराब कर देता है दूसरा रिजन वो होता है जैसे कि हम बालो बाईकों उबडखाबड रास्तों में चलाते हैं और उसके उपर तीन चार बंदे रेगुलर चलते रहते हैं तो ऐसे में वहाँ पर जब उबडखाबड रास्तों में बाईक चलेगी और वो इसकी स्पीड दोस्तों कम नहीं होगी तो ऐसे वे तब भी हमारे अलोई विल्स खराब हो जाते हैं उसके बैरिकी सीट खराब हो जाती है और उसके अंदर लंगर वगारा भी हो सकता है तो यहाँ पर इतना काम तो हो गया तो इसका सोलिशन क्या है बहुत सारी मेकानिकी यहाँ पर बोलता है कि आप इसके अंदर ने अलोई विल्स चेंज कर दो या पर बहुत सारी मेकानिकी यहाँ पर कुछ पतियां दे के यहाँ पर जुबाड कर देते है तो यहाँ पर आज मैं आपको इसका बेस्ट ट्रिक बताऊगा आपने इसमें करना किया है तो सबसे पहले दोस्तों आपने करना किया है आपने अलोई विल को यहां से खोल लेना है बाइक में से और उसके बाद आपने इसके टायर और ट्यूब को अलग कर लेना है इसके बाद आपने जाना है खराद वाले के पास जो बाइक के special खराद वाले होते हैं इसके बाद यहाँ पर देखे क्या होगा यहां पर यह जो खराद वाले होंगे इसके वील को यहाँ पर अपनी खराद में लगाकर पहले जो है इसको सेट यहाँ पर कर लेंगे 350 डिगरी पर जो ये बराबर यहाँ पर घूमता ताकि इसके अंदर लंगर वगरा नया हो अब इसके बाद देखे यहाँ पर होगा क्या जो हमारे पास कोई भी किसी तरह का अलॉईवीन होता है चाहे आपके पास कोई भी किसी तरह का क्यों न हो तो यहाँ पर अक्सर आपको देखने को यह मिले ही होगा किसने किसी का यहाँ पर यह जो बैरिंग की सीट होती है खराब हो ही जाती है तो यहाँ पर देखिए जब यह सीट खराब हो जाती है तो ऐसे में इनके पास यह एक कौन होती है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ या फिर कई बार इनके पास लंबी सलीव होती है उसको यहाँ पर यह पहले ही कटिंग करके रख लेते हैं और उसके हिसाब से यहाँ पर यह पहले नापके इसको कट करके रख लेते हैं जिससे जो है इनका time बच जाए और जल्दी से काम को यह निप्टा ले आब यहाँ पर देखें जब यह इसको इसमें लगा लेते हैं तो यहाँ पर यह जो है जो इसकी यह बीच की seat है जहाँ पर यह हमारा bearing इसमें लगा होता है तो इसको थोड़ा और यह अंदर से जो है cutting कर जातरी तो यहंन पर होगा है जो यह यहाँ पर होगा क्या उनर असाने से फिट आ जाएं आप्गर में धूस निचके में चैने। अरूं में पर टो निचे यहां पर लिघांती विटियो को खीकल क्यों घतरी आपको समय समय पर मिलती रहे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी इतनी cutting हो चुकी है अब यहाँ पर इतनी cutting तो हो चुकी है इसके बाद यहाँ पर देखे जो हमारी कॉन लगेगी इसको हम direct यहाँ पर ऐसे नहीं लगाएंगे और जिससे हमारा bearing यहाँ पर यहाँ जल्दी से seat दोबारा जो होता है इसका lose नहीं पड़े अब यहाँ पर देखे इतना काम होने के बाद जो यह इसकी कॉन होती है तो यहाँ पर यह इसको लगाकर यहाँ पर इसके उपर रखके इसको इसमें ठोक देते हैं और बाद में जो है इसको थोड़ा बहुत कटिंग करके जिस हिसाब से यहाँ पर bearing की seat होगी उसी हिसाब से इसको थोड़ा यहाँ पर जो है दुबारा इसकी कटिंग की जाएगी ताकि bearing को जो है आसानी से इसके अंदर ठोक दिया जाए और बाद में वो प्लूजना पड़े तो अब देखी यहाँ पर होगा क्या इसको कुछ देर के लिए यह ऐसे ही रहने देते है ताकि यहाँ पर यह जल्दी से इसकी आरोडाइट जो होगी वो सुख जाएगी और इसके बाद देखी जब यहाँ पर यह सुख जाती है तो इसको यहाँ पर जो है दुबारा से थोड़ा कटिंग किया जाता है बेरिंग के हिसाब से क्योंकि यहाँ पर जो बेरिंग होगा 3701 जो इसके अंदर नंबर आएगा वैसे भी आपके पास कोई भी अलोई वील होता है उसका जो नंबर होता है उसके हिसाब से यहाँ पर सीट तियार की जाती है तो यहाँ पर देखे दुबारा जो है इसको थोड़ा कटिंग किया जाएगा और यहाँ पर जो है उसके हिसाब से जो बेरिंग है बेरिंग को यहाँ पर इसमें ठोक दिया जाएगा तो यहाँ पर यह जो होता है इस तरीक से जो है कोई भी अलोई विल होता है उसको हम इस तरीक से ठीक करा सकते है तो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी आपकी बाइक होती है तो उसका अगर अलोई वील खराब हो जाते है तो आप उसके अंदर ये इस तरीकी से अपने खरादवाले के पास जाकर जो हमारे बाइक वाले खरादवाले होती है उनके पास जाकर आप अपने अलोई वील को ठ किया जा सकता है तो यहाँ पर आपको नेक्स वीडियो में आपको ये बताऊंगा जो इसकी ये ब्रेक सुवाली सीट होती है इसको भी यहाँ पर किस प्रकार से रिपेर किया जाता है तो यहाँ पर दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फोर्मेशन थी जो आज मैंने आपको अपन देते रहेंगे तो दोस्तो वीडियो देखने के लिए आप सब का दिल से धन्यवाद आप सब का दिन सुब रहे जाहिन वंदे मात्रम